तमाम मेरे Garden फ्रेंड्स को Veggies Home Kitchen Garden में बहुत बहुत खुश आमदीद। मेरे Garden फ्रेंड्स, 15 अक्टूबर से मैंने विंटर के फ्लावर सीड्स और विंटर के वेजिटेबल सीड्स लगाने का सिलसिला स्टार्टअप किया था और अभी भी है जो सीड्स हैं लग रहे हैं, ना तो सीड्स लग रहे हैं बल्कि आप कई प्लांट्स में है विंटर के प्लांट में Flowers आने का भी सिलसिला जारी है। आज की मेरी वीडियो इस वक्त आप हेल्थी ये फ्रेश ये सीडलिंग देख रहे हैं, ये Love Lies Bleeding Flowers की सीडलिंग है। इसे amaranthus भी कहते हैं इसे, और Flowers को Tassel Flowers भी कहते हैं, Velvet flowers भी कहते हैं। अगर Flowers आपने देखने हो तो कॉर्नर में आपको जो मैंने वीडियो अपलोड की थी कैसे मैंने सीड्स लगाए थे उसका थंबनेल भी नज़र आ रहा होगा आपको, और Flowers की शेप भी नज़र आ रही होगी, किस तरह के कलर्स हैं। वेलवेट कलर जैसे मैंने बताया वेलवेट है, ये मेरे पास है, ये वेलवेट के हैं, इसमें येलो भी होते हैं और पर्पल भी होते हैं। तो मेरे Garden फ्रेंड्स इस वक्त ये Love Lies Bleeding की ये जो इस वक्त हेल्थी फ्रेश सीडलिंग है बिल्कुल तैयार है, ट्रांसप्लांट के हवाले से है। और अब इनमें है क्योंकि Flowers है बड़े बड़े होते हैं, जैसे दुमनुमा होते हैं, तभी इसे amaranthus फॉक्सटेल भी कहते हैं। और इनके लिए मैंने शुरू ही से ये आप जो पॉट साइज देख रहे हैं नॉर्मली 12-12 इंच के पॉट में है, मैं ये सीडलिंग है इन दो पॉट में ट्रांसप्लांट करूंगा और नॉर्मली 2 या 3 पौधे फिलहाल स्टार्ट में मैं लगाऊंगा ताकि इनमें वक्त आने पे है Flowers आ सकें, जिस तरह के आपने Flowers हैं स्टार्ट में वीडियो में देखे हैं। तो इस वक्त अब मेरे पास जो सीडलिंग है बिल्कुल तैयार है हर हवाले से, और उसमें भी बाकायदा मैंने टिप्स अपने चाह देखने चाहने वालों को बताए थे और स्पेशली इसके सीड्स भी दिखाए थे कि ऑरेंज ऑरेंज कलर की इसके सीड्स होती हैं। अगर वो दोस्त मेरे वीडियो देखना पसंद करें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मौजूद होगा। तो आप ज़रा ट्रांसप्लांट करते हैं ये Love Lies Bleeding की ये सीडलिंग को है, हेल्थी फ्रेश को है, और सब काम आपके ही के सामने होगा इन बड़े से 12-12 इंच के पॉट में। जी मेरे ख्याल से जहाँ तक सॉइल का मैटर है, इन 12 इंच पॉट में मैंने क्या सॉइल मैटर लिया है, इसमें मट्टी है, मट्टी में रेत है और ये गोबर की खाद इस वक्त आप ये देख रहे हैं शॉपर में मेरे पास इधर पड़ी हुई है। ये तमाम ही मैटर को मैंने इन 12-12 इंच के पॉट में है पहले ही से मिक्स आउट कर लिया हुआ है।
और जहाँ तक रेशो है, मैंने 40 परसेंट है मट्टी ली हुई है 20 परसेंट इसमें रेत ली हुई है, रेत थोड़ी सी ज़्यादा है और 40 ही परसेंट है गोबर की खाद है। ये हंड्रेड का मैंने एक कॉम्बिनेशन लिया हुआ है। अब जस्ट है मैं इन amaranthus के प्लांट्स को, जिसे love lies bleeding love lies bleeding plant भी कहते हैं, amaranthus भी कहते हैं, फॉक्स टेल amaranthus भी कहते हैं, Tassel Flowers भी कहते हैं। मुख्तलिफ रीजन्स में इनका मुख्तलिफ है ये नाम है। अब एक एक करके यहाँ से मैं पौधा निकालता हूँ, यहाँ से बड़ा सा पौधा निकालते हैं जी। जैसे मैंने कहा देख रहे हैं, ये देखें आप, दो दो तीन तीन लीव्स हैं बिल्कुल यहाँ से निकल आए हुए हैं, यहाँ से भी आगे और फर्दर लीव्स निकल रहे हैं। और ये अब अब बिल्कुल है, ये है राइट टाइम है, ये सीलिंग है ट्रांसप्लांट के हवाले से बिल्कुल रेडी है। अगर लेट करेंगे तो काम रेडी हो जाएगा, फिर Flowers इन टाइम नहीं आएंगे। तो हर काम आप प्रॉपर इन टाइम करेंगे तो रिजल्ट भी आप इन टाइम हासिल करेंगे। जिस तरह पीछे पीछे आपको ये मैरीगोल्ड के Flowers नज़र आ रहे हैं, इनके भी सीड्स मैंने लगाए थे शुरू ही में, और बाद में है जब सीलिंग तैयार हुई, रेडी हुई तो पॉट में ट्रांसप्लांट कर दिया, जिस तरह अभी कर रहा हूँ, और ताकि Flowers में आ जाएं। अब ये देखें, ये देखें आप ही के सामने है, सारा काम हो रहा है। इन पॉट्स में है तीन तीन पौधे मैं लगाऊंगा, जैसे लग रहे हैं पौधे, लगा नहीं रहा, लग रहे हैं पौधे, जैसे आप देख रहे हैं अभी के सामने हो रहा है। जैसे मैंने कहा डिफरेंस देख रहे हैं, तमाम ही मैंने Love Lies Bleeding plants को है इन बारह बारह इंच पे पॉट में है ट्रांसप्लांट कर दिया हुआ है, और तीन तीन पौधे लगाए हुए हैं मैंने, जैसे आप देख रहे हैं। अब इन्हें मैं वहाँ रखूँगा जहाँ मॉर्निंग की है, सुबह दो से तीन घंटे की सनलाइट आए, ताकि ये जो पनीरी है स्टेबल हो जाए। स्टेबल होने के बाद यानी बाद में प्लांट्स इनकी ग्रोथ स्टार्टअप हो। जब ये हेल्थी प्लांट्स और फर्दर फर्दर दो तीन लीव्स निकल आएंगे तब मैं इन्हें ओपन सनलाइट में शिफ्ट आउट करूँगा, जहाँ मॉर्निंग की है, सारे बल्कि मॉर्निंग की नहीं बल्कि सारे दिन की है, पाँच से छः घंटे की सनलाइट है लाजमी आए इनकी हेल्थी ग्रोथ के हवाले से। अब इन्हें पानी देते हैं, देखें मेरे Garden से पानी दे, अच्छी तरह वाला पानी दे दे ताकि जो सॉइल है सारा सारे की मिट्टी एब्जॉर्ब कर ले। उसके बाद तब आपने पानी देना है जब इसे पानी की रिक्वायरमेंट हो, जब सॉइल प्रॉपर ड्राई हो आउट हो, जिस तरह के अभी है। ओवर वाटरिंग नहीं करनी, वेल ड्रेनेज आपका पॉट होना चाहिए। और उम्मीद करेंगे कि मेरे देखने वालों को, चाहने वालों को आज की ये video love life bleeding plant की है, कैसे ट्रांसप्लांट मैंने की है, बाकायदा इसके सीड्स भी आपके सामने लगाए थे। ये वीडियो पसंद आएगी। Bye from Veggies Home Kitchen Garden.